हेलो फैंस नमस्कार आज के इस वीडियो के माध्यम से RRBJ इंटर जोनरल टांसफर किस प्रकार से किया जाता है इसके रिगार्डिंग डिटेल आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे तो सबसे बिले देख लेते हैं अगर आप किसी भी डिविजन में एक्वली जुनिय आपको इंटर जशूनर टांसफड दाता है जम से दूसरे जून एमकरम करेंगे उसके बाद आप करेंगे आपका ही पोस्ट का होना चाहिए जैसे एक अग्जाप को लेते हैं अगर पीवे का है तो दूसरा जो जो इंपलाई है वह भी जैई पीवे का होना चाहिए बीचर इसके बात आप अपलायन के बात देंगे चल्ट आप्लीकिसंगर आता है ताइस ये मोथ यसी वहां टांसफर हो जाएगा तो उसका भी एक सट एच होता है डे होता है वरकिंग इतने दिन कें अंदर वो उसको फॉर्वाड फिर आगे खरना है किसी कारणमा सकरों नहीं करते हैं किसी application में गर आपकी त्रूटी है तो उसमें रिमार्वार्वार्व को डाल देंगे फिर आपके पास जो है उसका फिर से अप्डेटट कर दे जो भी उसमें रिमार्वार्वार्वार्वार्व जाएगा तो जैसे यह division चला जाता है डिविजन में जो डिपीओ ऑफिस जो होता है डिविजनल परस्टनल ऑफिस जो कार्मी की विभाग होता है तो वहां से जो है फिर आपको एक्विली जैसे यह अनुशी मिल जाएगा ऑनलाइन के थूर आपको प्रोसेस पता चल जाएगा जैसे आप अपडेटेट रहेंगे यह देखते रहेंगे तो फिर उसके बाद आपको रिलीकर डेगा तो वहां से आप जाएंगे वहां पर फिर हुआन करेंगे दूसरा इंप लिए जिसके साथ आप कर आए थे वहां से पहले वहां पर आ जाएगा यह पहला हो तूसरा होता है एक on request transfer on request transfer भी HRMS के थ्रू होता है उसमें जो है आपको कोई दूसरा employee खुजने की जोड़त नहीं है और आप जो है वहाँ पे apply कर दे और यह भी process के थ्रू वैसे dealing color के पास जाएगा फिर वहाँ से forward होके division जाएगा और जिस division में या दून में अगर आप जाना चाहरें वहाँ पे application चला जाएगा automatically और वहाँ से जो है अगर इस वीडियो में आपको सब्सक्राइब आगे आओगा अगर आपको चला रगा अच्छा लाइता है जोड़ाइक सब्सक्राइब शेयर करें नहीं है